Namskar, astrology pro channel में मैं Deepak LOHANI आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। पुनः से जो ग्रहों की सीरीज चल रही है, सूर्य चंद्र के बाद मंगल ग्रह के बारे में आपको बताने आया हूं। आज हमारे कार्यक्रम में इस विषय की जानकारी मैं आपको दूंगा जिसमें मंगल ग्रह की अहमियत कुंडली में क्या है, यह हमारे किन क्षेत्रों से संबंध रखते हैं। इसके अलावा अगर यह कुंडली में कमजोर अवस्था में विराजमान होते हैं या नीच की अवस्था में विराजमान होते हैं, अशुभ अवस्था में विराजमान होते हैं, तो हमारे जीवन को किस तरह से प्रभावित कर सकते हैं। इसके अलावा यह हमारे किन किन क्षेत्रों के कारक ग्रह हैं और अगर यह कुंडली में खराब अवस्था में विराजमान है तो हमें क्या कर कर इन्हें मजबूत, बलवान और अपने अनुकूल फलकारक बना सकते हैं। तो इसी विषय पर आज मैं आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा। उससे पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे इस तरह की वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरुआत करते हैं कार्यक्रम की। सर्वप्रथम हम जानते हैं कि यह हमारे किन क्षेत्रों के कारक ग्रह हैं। मंगल से हमें ऊर्जा, साहस एवं पराक्रम प्राप्त होता है। यह अगर कुंडली में अच्छी अवस्था में विराजमान होते हैं तो ऐसे व्यक्तियों का ऊर्जा, साहस और पराक्रम में बहुत ज्यादा वृद्धि देखने को मिलती है और ऐसा व्यक्ति ऊर्जावान भी होता है। इसके अलावा जो मंगल ग्रह है वह छोटे भाई बहनों के कारक ग्रह है और हमारे फौज, मिलिट्री, पुलिस, इस तरह की जो भी डिपार्टमेंट होते हैं उनके कारक ग्रह मंगल ही हैं। तो आप इसे समझ ही गए हैं कि हमारे जीवन में मंगल ग्रह की कितनी ज्यादा महत्ता है। उच्च और नीच की स्थिति की बात करें तो मंगल ग्रह एक आठ यानी मेष और वृश्चिक जो इनकी अपनी राशि है, उसके अलावा शनि की मकर राशि दस नंबर की राशि में यह उच्च की अवस्था में होते हैं। और नीच अवस्था की बात करें, यह चंद्र की राशि कर्क राशि यानी चार का अंक, अगर चार के अंक में मंगल विराजमान होते हैं तो वह मंगल की नीच अवस्था होती है। मंगल को उग्र ग्रह भी माना जाता है। जिस किसी जातक की भी कुंडली में मंगल खराब अवस्था में विराजमान होता है तो ऐसे व्यक्तियों को जीवन में हाई ब्लड प्रेशर, उच्च रक्तचाप, इससे संबंधित स्वास्थ्य में परेशानियां पैदा होती है। अगर जिस किसी जातक के भी जन्म के बाद नवजात बच्चे की मृत्यु हो जाती है तो यह भी मंगल की खराब अवस्था को दर्शाता है। भाई बहनों के साथ मनमुटाव की स्थिति रहती है या घर में संपत्ति का विवाद हो जाता है या संपत्ति पर किसी और का कब्जा हो जाता है तो यह भी कुंडली में मंगल की खराब स्थिति को दर्शाता है। इसके अलावा खून से संबंधित जितनी भी बीमारियां होती हैं, अगर किसी जातक को होती है तो वह एक बार अपनी कुंडली को किसी ज्योतिषी को जरूर दिखाएं, तो उस व्यक्ति को यह जरूर पता चलेगा कि उसकी कुंडली में मंगल की स्थिति उसके अनुकूल नहीं है या मंगल खराब स्थिति में है। उस समय मंगल की महादशा, अंतर्दशा और प्रत्यंतरदशा चल रही है, तो इस समय पर वह ज्यादा प्रभावी हो जाते हैं। घर में दीवारों में अचानक से दरारें आ जाना, यह भी मंगल की खराब स्थिति को दर्शाता है। इस तरह के व्यक्ति के जीवन में प्रभाव दे देते हैं मंगल, अगर कुंडली में खराब अवस्था में विराजमान होते हैं। अगर किसी जातक की कुंडली में इस तरह की मंगल की स्थिति बनी हुई है या उसके जीवन में ऐसी घटनाएं होती हैं तो उस व्यक्ति को सचेत होने की आवश्यकता है। उस व्यक्ति को कुछ उपाय कर कर इन ग्रहों को अपने अनुकूल बनाने की सोचनी चाहिए। तो उसके लिए वह जो उपाय करे, अगर व्यक्ति सक्षम हो तो उसे मंगलवार का व्रत, 21 मंगलवार का व्रत करना चाहिए और उस व्रत के दिन मंगलवार व्रत कथा उसे जरूर पढ़नी चाहिए। उस दिन व्रत तोड़ने के बाद वो जो भी खाए वह मीठा ही खाए। उस दिन नमक से बनी वस्तुओं का परहेज करना चाहिए। और हनुमान जी की आराधना से भी हम मंगल को अपने अनुकूल बना सकते हैं। हनुमान जी को सिंदूर चढ़ाएं, हनुमान चालीसा का नित्य पाठ मंगल ग्रह को अपने अनुकूल करने का। अगर व्यक्ति श्रद्धापूर्वक हनुमान चालीसा का नित्य पाठ करता है तो ऐसे व्यक्तियों के मंगल धीरे धीरे सही होने लगते हैं। जो व्यक्ति धारण कर सकता है उसे मंगल ग्रह के लिए मूंगा धारण भी करना चाहिए। अगर जो करना चाहता है मूंगा का धारण भी इसका एक उपाय है। या जो व्यक्ति दान कर्म में विश्वास रखता है ऐसे व्यक्तियों को मंगलवार के दिन गुड़ और लाल वस्त्र का दान करना चाहिए। इससे भी मंगल की स्थिति को सही किया जा सकता है। या मंगलवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं, तो इस तरह से हम मंगल ग्रह को अपने अनुकूल कर सकते हैं। उनके अगर कुंडली में नकारात्मक प्रभाव हो रहे हैं तो उसे हम अपने अनुकूल धीरे धीरे कर कर बना सकते हैं। तो यह थे मंगल ग्रह के उपाय। उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आया होगा। इसी तरह की जानकारी मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहूंगा। जो दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। धन्यवाद।